जय हिंद फ्रेंड्स, मेरा नाम शेखर कुमार चौहान, मेरा YouTube channel Shekhar Firefighter. मेरी वीडियो को वॉच करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को अंत तक देखें। दोस्तों, मैं आज आपको fire pump के बारे में बताने वाला हूँ। देखिए, जैसे लेडीज बिन सिंगार की अधूरी होती है, ऐसे फायर सर्विस बिन पंप की अधूरी होती है। फायर सर्विस में अगर पंप ही नहीं होगा तो फायर सर्विस अधूरी है। तो सबसे पहले पंप किसे कहते हैं? What is pump? Pump एक मशीन होती है जो किसी भी बाहरी ताकत के द्वारा चलाई जाती है, पेट्रोल, डीजल, इंजन। पंप एक मशीन होती है जो किसी बाहरी ताकत के द्वारा चलाई जाती है, पेट्रोल, डीजल, इंजन, और किसी भी लिक्विड या गैस पदार्थ को ऊपर से नीचे और नीचे से ऊपर लाने ले जाने के काम आते हैं, उसे हम पंप कहते हैं। दोस्तों, फायर सर्विस में पंप तीन प्रकार के होते हैं। पहला पंप होता है positive, positive displacement pump.
मैं खाना खा के आ रहा।
Positive displacement pump, centrifugal pump, jet ejector pump. Positive displacement pump किसको कहते हैं? यह वह पंप होते हैं जिसके हिस्से पुर्जे रगड़ खा के चलते हैं, उसको पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप कहते हैं। ये पांच प्रकार के होते हैं: lift pump, force pump, rotary pump, semi rotary pump, bucket तथा प्लांजर पंप। कहीं कहीं पे चार प्रकार के भी बोलते हैं, रोटरी और सेमी रोटरी एक साथ हो जाते हैं। दोस्तों, फायर सर्विस में पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप के जो पांच पंप होते हैं, lift pump, force pump, rotary pump, semi rotary pump, bucket तथा प्लांजर पंप, इन पंपों का इस्तेमाल फायर सर्विस में 22 से 26 सेकंड के लिए किया जाता है, जो स्टैंडर्ड साइज, जो स्टैंडर्ड टाइम है, क्योंकि इन पंपों का इस्तेमाल प्राइमिंग के दौरान किया जाता है। और एक स्टैंडर्ड का ये होता है कि कोई भी पंप 22 से 26 सेकंड के अंदर प्राइमिंग कर लेता है, जो इसका स्टैंडर्ड टाइम है। तो फायर सर्विस में इन पंपों का इस्तेमाल ओनली फॉर प्राइमिंग के लिए किया जाता है, जिसका टाइमिंग होता है 22 से 26 सेकंड। दूसरा पंप होता है सेंट्रीफ्यूगल पंप। सेंट्रीफ्यूगल पंप वह पंप होता है जो फायर सर्विस में ज़्यादातर इस्तेमाल किया जाता है, मैक्सिमम पूरे विश्व के अंदर फायर सर्विस में सेंट्रीफ्यूगल पंप का इस्तेमाल किया जाता है। सेंट्रीफ्यूगल पंप सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के आधारित पर आधारित होता है, सेंट्रीफ्यूगल के प्रिंसिपल पर आधारित होता है। कोई भी घूमती हुई वस्तु, चक्कर काटती हुई वस्तु जो अपने केंद्र से बाहर की तरफ़ फेंकती है, उसको हम सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का सिद्धांत कहते हैं। इसके दो पार्ट्स होते हैं, इंपेलर और केसिंग। इंपेलर जो पानी को गति देने काम आता है, केसिंग जो वेलोसिटी, जो हमारी गति है, उसको प्रेशर एनर्जी में बदलता है, बोलते हैं। और आपने देखा होगा पंप का जो आकार है वो धीरे धीरे पतले डायामीटर से चौड़ा डायामीटर होता जाता है। यही आकार अगर आपको बाहर से दिखाई दे रहा है, उसमें तीर का निशान या एरो भी बोलते हैं, उसको एरो बना होगा, तो उसको हम वोल्यूट बोलते हैं। अगर वही आकार आपको दिखाई नहीं दे रहा है लेकिन अंदर खुदा हुआ होगा, तो उसको हम डिफ्यूजर या गाइड वेंस बोलते हैं। तीसरा पंप होता है दोस्तों jet ejector pump. Jet ejector pump venturi principle पे काम करता है, वेंचुरी का इफ़ेक्ट पे काम करता है। और उसकी खासियत ये होती है, वो अपने से एक गुना लेकर के तीन गुना देता है। यानी वो एक हज़ार लीटर ले रहा है तो तीन हज़ार लीटर हमें वापस देता है। यानी किसी तल घर में कहीं पानी भर जाता है, कहीं हाँ पानी के जहाज़ के अंदर या कहीं पे भी हम पानी लेना है, कोई बेसमेंट है जहाँ पे पानी भर जाता है, उसको तल घर को खाली करना होता है, या जहाँ पे पानी ज़्यादा इकट्ठा होता है उसको निकालना होता है, तो वहाँ पे हम फायर सर्विस में जेट इजेक्टर पंप का इस्तेमाल करते हैं। तो मैंने आपको what is pump बताया है, टाइप्स ऑफ़ पंप बताया है, पंप के किस सिद्धांत पे काम करता है ये बताया है। और फिर भी अगर आप मेरे से कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मेरे इनबॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।